Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब, कमेंट में ज़रूर बताइएगा। आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि pregnancy में आखिर अखरोट खाना चाहिए या नहीं खाना चाहिए, तो इसके क्या फ़ायदे होते हैं या फिर नुकसान होते हैं, और अगर खाना चाहिए तो कितना खाना चाहिए, इसका सही तरीका क्या होता है खाने का, ये सारी चीज़ें इस वीडियो में मैं डिस्कस करूँगी। फ्रेंड्स, होता क्या है, pregnancy के नौ महीने के दौरान शिशु के सही विकास के लिए माँ को संतुलित और पौष्टिक आहार लेने की ज़रूरत होती है। इसी समय महिलाओं को सूखे मेवे भी खाने को कहा जाता है, जिसमें से अखरोट भी शामिल है। लेकिन काफ़ी सारी लेडीज़ें ऐसी होती हैं कि वो अपनी डाइट में अखरोट को शामिल ही नहीं करती हैं, क्योंकि कई लोगों को पसंद ही नहीं होता है, इसलिए नहीं खाती हैं। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि pregnancy में अखरोट का सेवन करना आपके और आपके बच्चे के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है, क्योंकि इसमें ओमेगा थ्री फैटी एसिड होता है जो कि मस्तिष्क के विकास के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है और ये नसों को स्वस्थ रखता है। अखरोट में कई तरीके के पोषक तत्व पाए जाते हैं, फॉर एग्जांपल विटामिन, प्रोटीन, खनिज पदार्थ और एंटीऑक्सीडेंट प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं। ये सभी पोषक तत्व गर्भवती महिला के स्वास्थ्य के लिए बहुत ज़्यादा लाभदायक होते हैं और बच्चे के विकास के लिए भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं। अब इसके फ़ायदों के बारे में बताती हूँ। अखरोट में मौजूद ओमेगा थ्री फैटी एसिड और प्रोटीन गर्भस्थ शिशु के मस्तिष्क और आँखों के विकास में हेल्प करता है। इसमें स्टेरोल होता है जो ब्लड कोलेस्ट्रॉल लेवल को कंट्रोल करता है और शरीर में गुड कोलेस्ट्रॉल की मात्रा को बढ़ा देता है। ये रक्त वाहिकाओं को आराम देता है और हाई ब्लड प्रेशर को कंट्रोल में रखता है। ये जो सूखा मेवा होता है, इसमें एंटीऑक्सीडेंट प्रेग्नेंट महिला के इम्यूनिटी सिस्टम को मजबूत भी करता है। इसमें कॉपर भी होता है जो कि शिशु के विकास में हेल्प करता है। डिलीवरी के बाद पोस्टपार्टम डिप्रेशन से बचने के लिए भी लेडीज़ें अखरोट खा सकती हैं। इसमें मेलाटोनिन के स्तर को कंट्रोल करने में भी शक्ति मिलती है, जिसमें pregnancy की तीसरी तिमाही में अच्छी नींद आने में आपको हेल्प भी मिलती है। इसमें मैग्नीज होता है जो कि बच्चों की हड्डियों और कार्टिलेज के विकास के लिए ज़रूरी होता है। रोज़ाना की ज़रूरत का आधा मैग्नीज एक बार अखरोट खाने से पूरा हो जाता है। तो अखरोट है ना कितना ज़्यादा गुणकारी। अब आपको बताती हूँ कि ये आपको कितना खाना चाहिए। एक प्रेग्नेंट महिला को हर रोज़ लगभग तीस ग्राम तक अखरोट खाने चाहिए। ये एक तिहाई कप या दस साबुत अखरोट जितना होता है। अगर आप इससे अधिक मात्रा में खाते हैं तो हो सकता है वजन बढ़ने और पाचन से रिलेटेड प्रॉब्लम आपको हो सकती है। अब akhrot khane ka sahi tarika भी जान लीजिए।
आपको क्या करना है, तीन से चार अखरोट लेने हैं, उन्हें काटकर एक चम्मच शहद में मिला लेना है और एक गिलास पानी के साथ में पी लेना है। इससे सिर दर्द, अनिद्रा और तनाव में राहत मिलती है। और दिन में आप स्नैक्स के तौर पर भी आप अखरोट खा सकती हैं। अखरोट के ज़्यादा से ज़्यादा अगर आपको बेनिफिट्स चाहिए तो आप इन्हें भिगो कर भी खा सकती हैं। फ्रेंड्स, अब बात करते हैं कि अगर कोई प्रेग्नेंट लेडीज़ ज़्यादा अखरोट खा लेती है तो इससे क्या प्रॉब्लम उसको हो सकती हैं। पाचन संबंधी परेशानी, जैसे कि मैंने बताया था, तो पेट फूलने की दिक्कत हो सकती है या फिर दस्त हो सकते हैं। लेकिन अगर आपको किसी फूड से एलर्जी है तो आपको अखरोट का सेवन सावधानी पूर्वक करना चाहिए, क्योंकि ये एलर्जिक फूड है। फ्रेंड्स, अखरोट आयरन के अवशोषण में भी बाधा पैदा करता है, जिससे एनीमिया की शिकायत हो सकती है। अखरोट में कैलोरी अधिक होती है, इसलिए ज़्यादा अखरोट खाने से मोटापा हो सकता है। तो फ्रेंड्स, इसकी क्वांटिटी आप कम ही खाइए, लेकिन ज़रूर खाइए, तभी आपको और आपके बच्चे को इसके पूरे बेनिफिट्स मिलेंगे। और ये वीडियो अगर आपके लिए हेल्पफुल रहा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you for watching.